नमस्कार दोस्तों, बात करेंगे आज के इस वीडियो में CMA एग्जामिनेशन को लेकर। इस एग्जामिनेशन को लेकर काफी बड़ी अपडेट निकलकर सामने आ रही है। जैसा कि आपको पता है कि आप सभी के एग्जामिनेशन 8 तारीख से स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है ना, 8 दिसंबर से। और दोस्तों आज है आप सभी का 28 तारीख, यानी कि 28 तारीख को मैं रात में वीडियो बना रहा हूँ, तो मतलब मान के चलिए कि 28 तारीख तो गया, ठीक है, यानी कि 29 तारीख मान के चलते हैं, कल आप सभी के हैं। और वहीं दोस्तों बात करें आप सभी की एग्जामिनेशन 8 तारीख से स्टार्ट है और अभी तक इसके एडमिट कार्ड जारी नहीं की गई है, जबकि सुप्रीम कोर्ट में पीआईएल डाला गया। मैं आपको पीआईएल का स्टेटस दिखा देता हूं, यहाँ पे देख सकते हैं Nitin versus union of India, ठीक है, और डायरी नंबर आप देख सकते हैं अट्ठाईस सात सौ पंद्रह, ठीक है। और यहाँ पे थोड़ा सा इसको स्क्रॉल डाउन करेंगे, यहाँ पे आप देख सकते हैं ये तेईस तारीख को फिल किया गया है और इसे रजिस्टर कर दिया गया है पच्चीस ग्यारह दो हज़ार इक्कीस को, ठीक है। पच्चीस तारीख को ये केस रजिस्टर कर दी गई, लेकिन दोस्तों मैं यहाँ पे आप सभी को दिखा दूं, अभी तक इसको लेकर डेट नहीं मिला है कि इसकी सुनवाई कब होगी, यानी कि अभी तक इसके डेट जो है पेंडिंग है, यानी कि ये पीआईएल अभी तक पेंडिंग में डाला गया है। तो क्या ये एग्जामिनेशन पोस्टपोन होगी या फिर ये एग्जामिनेशन 8 तारीख को कंडक्ट होगी, इस मैटर पे हम लोग बात करते हैं, ठीक है, क्योंकि लोगों में काफी ज्यादा असमंजस इसी मैटर को लेकर है कि एग्जामिनेशन होगा या फिर नहीं होगा। देखिए मैं आपको साफ साफ बता दूं कि एग्जामिनेशन होने की चांसेस बहुत ही ज्यादा अब कम है। अब ये कम क्यों है मैं आपको बता दूं। देखिए सबसे पहले मैं आपको बता दूं 8 तारीख से आप सभी के एग्जामिनेशन स्टार्ट है, ठीक है ना। वहीं दोस्तों अगर हम बात करें, आज तो आपका 28 तारीख गया ही गया, मान के चलते हैं 29 तारीख, ठीक है। अब दोस्तों 29 तारीख से लेकर के अगर हम बात करें तो आपके पास कितना समय है, 9 दिन का समय है, ठीक है। 9 दिन का समय आपके पास एग्जामिनेशन को लेकर है। अगर वहीं एडमिट कार्ड को लेकर बात करें तो अभी तक एडमिट कार्ड जारी नहीं की गई है, बल्कि इसके प्रीवियस ईयर को लेकर बात करें तो 10 दिन पहले कम से कम एडमिट कार्ड आता, कम से कम 10 दिन पहले, कभी कभी 15 दिन पहले, लेकिन कम से कम 10 दिन पहले एडमिट कार्ड जारी कर दी जाती थी। और दोस्तों एक बड़ी बात यह है कि अभी तक सुप्रीम कोर्ट में जो फैसला गया था उसका मामला अटका पड़ा है, यानी कि मामला अटकने के कारण आप सभी के एग्जामिनेशन बिल्कुल पोस्टपोन होंगे। क्योंकि दोस्तों अगर मान के चलते कि 30 तारीख को यहाँ पे सुनवाई यहाँ पे आता है, इसको रजिस्टर कर करके यहाँ पे डेट दिया जाता है, ठीक है, तो मान के चलते हैं कि 4 तारीख को डेट दिया जाएगा, तो 4 तारीख को अगर सुनवाई होगी सुप्रीम कोर्ट में मान के चलते हैं तो, तो फिर ये एडमिट कार्ड कब जारी करेंगे, क्योंकि 8 से एग्जामिनेशन होना है तो एडमिट कार्ड कब जारी करेंगे। मेरा मानना यह है कि कम से कम ये 20 से 25 दिन ये एग्जामिनेशन डेफर करेगा, यानी कि 20 से 25 दिन बाद आप सभी के एग्जामिनेशन होंगे, ये पोस्टपोन करेगा। हालांकि दोस्तों आप सभी को देखिए एग्जामिनेशन पोस्टपोन होने को लेकर दो चीजें मैटर है। पहला मैटर ये है कि देखिए एग्जामिनेशन ऑफलाइन लेने को लेकर बात की जा रही है, ठीक है ना, और दूसरा बात ये निकलकर सामने आ रहा है कि पैटर्न में दोस्तों अचानक चेंज किया गया है। इसको लेकर इन्हीं दो कारणों को लेकर एग्जामिनेशन को लेकर जो वो आप पीआईएल फाइल किया गया है सुप्रीम कोर्ट में, ठीक है। देखिए मुझे ऐसा लगता है कि एग्जामिनेशन आप सभी के पोस्टपोन होंगे, क्योंकि मैंने अभी आप सभी को सारे वजह बताया, ठीक है। इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद जय भारत। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिएगा, यहाँ पे हर एक जानकारी आपको प्रोवाइड की जाती है।